जणाब आठा गुंदा जा रहा है या आठा गुंदाने की मशीन है और इसके अंधर बस पानी आपको हास डालना पड़ेगा मैनुआल बड़ेगा वाकि ये आठा अपने आप गुंदे जाएगा अमदाजे से कि कितना पानी डालना है और जब यह आटाक पूरा गुंद जाएगा उसके बाद यह के अंदर कम से कम यह सब्तर से सी हजार हो जाना है तो यह देखो जी आटा पूरा गूल चुगा है और अब इस आटे को डाला जाएगा उस मशीन के अंदर तो यह देखो जी यहाँ पर आटा डाला जा रहा है यहाँ गुंच होगा जो भी आपके सामने गुंद है और यह मश इसको एक रोटी की शेव के लिए पेड़े में ट्क्तिया जा रहा है तो हर एक पेड़ा जो है वो एकोली है और ये सुखा आटा जो की दूरा लगाया जाता है जब रोटी बेल के है ताकि रोटी छिपके नहीं पटे ना तो ये इसके अंदर देख रहा है आराम से आरहा है और यहां पर रोट बेल के सीथा धार भीगा तो यह प्रसादा बेलगयों प्रसादा बेलने के बाद सीथा भांगय चल रहा है जह पर अब ये ग्यास के अंदर जा रहा और एक्तम स्लो चलेगा एक वार राउंड नहीं लगेगा तीन चार राउंड है दो तीन राउंड है अब देख सकते हो उसके अंदर रोटी को शेक लगता है और शेक लगने के बाद सीधा एंड में आके वो निकल जाएगी जब पूरी डन हो जाएगी अब दिखाते हैं आपको कहा पे निकलेगा परशादा यह देखो जी गर्मा गरम परशादे रेडी हो चुके हैं और अब इसको लंगर ओल में लेके जाए जाएगा इस पर घी लगाया जाएगा और फिर लंगर और में लेके जाएगा देख रहें कितने फुल कितनी भारी मात्रा में रोटिया बेली जा रही है और लोग यहाँ पे आते हैं अपनी मर्जी से आते हैं सेवा करते हैं और अगर आप भी आना चाते हो तो यह देखो जी पहले सबसे पहले दाल परोशी जारी है मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कभी भी आप गुर लंगर वेस्ट नहीं होना चाहिए बस तो यह चीज़ का ध्यान रखना यह एक रिक्वेस्ट है और कभी भी गुर्दवारे आए तो कोशिश करना थूद सेवा करने की अंदर क्योंकि सेवा करके जो आनंद मिलता है लोगों को जो फीट करने में आनंद मिलता है वो आपको कहीं नहीं मिले का और हो आप देख सकते हो सारे के सारे बंदे नीचे जमीन पर बैटे हैं जैसा मैंने बताया कि चाहे कोई अमीर हो या गरीब हो चाहे कोई मिनिस्टर हो या चोटी से नोगरी करता हो हर एक बंदा यहाँ पर एक समान लेवल पे एकोल लेवल पे बैटके लंगर चकता है और जो बुज़ूर्ग लगए उनके लिए सीट लगा रिखें जिनको नीचे बैटने में तकलीव होती है आप देख सकते हो परशादा दे रहे हैं आप परशादा दे रहे हैं तो ऐसे पूरा का पूरा ये प्रोसेस है जो दिन भर चलता है और ताजा लंगर बनता है कोई भी चीज बासी नहीं परोसी जाती हर एक चीज ताजा बनाई जाती है क्या बात है